Hello everyone, pregnancy time में कई Pregnant लेडीज़ को उनके पेट पर जो है एक लाइन बनती हुई दिखाई देती है। ये लाइन क्यों होती है, कब बनती है, क्या pregnancy टाइम में ये लाइन बनना ज़रूरी है या फिर अगर आपको बनी है तो किससे कहीं आपके होने वाले बच्चे को कोई नुकसान तो नहीं है। साथ ही हम ये भी जानेंगे कि इस लाइन के बनने से क्या ये पता लग सकता है कि आपको बेबी बॉय होने वाला है या बेबी गर्ल। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, आपकी पूरी pregnancy में जो नौ महीने होते हैं इसमें आपकी बॉडी में धीरे-धीरे करके आपको कई तरह के चेंजेस दिखाई देते हैं, जैसे कि आपका पेट बढ़ जाता है, आपका वजन बढ़ रहा होता है, आपके ब्रेस्ट का साइज़ बढ़ता है, आपकी स्किन में भी चेंजेस आ रहे हैं। तो इन्हीं सब चेंजेस में से एक और चेंज होता है कि आपके पेट पर एक लाइन बनना। ये जो लाइन है ये अक्सर सेकेंड ट्राइमेस्टर या थर्ड ट्राइमेस्टर में बनती है और ये जो लाइन है ना, ये किसी को ब्राउन बन सकती है यानी भूरे रंग की, किसी को एकदम काले रंग की बनती है, किसी को टेढ़ी मेढ़ी बनती है, किसी को एकदम सीधी बनती है, मतलब नाभि से शुरू होकर ऊपर तक बनती है। Pregnancy टाइम में इस लाइन को देखकर आप बिल्कुल पता नहीं लगा सकते हैं कि आपका होने वाला बच्चा लड़का है या लड़की। तो ये चीज़ें जो है आप बिल्कुल मन में लाना छोड़ दीजिए। ऐसा कई बड़े बुजुर्ग कहते हैं, पर इसके पीछे कोई साइंटिफिक रीज़न जो है नहीं है। तो अब हम ये समझ लेते हैं कि pregnancy टाइम में ये लाइन आखिर बनती ही क्यों है, क्या कारण है इसके पीछे। तो देखिए, pregnancy टाइम में आपकी बॉडी में कई तरह के हार्मोनल चेंजेस हो रहे हैं। ईस्ट्रोजन हार्मोन और प्रोजेस्टेरोन हार्मोन, इनके वजह से जो है आपकी बॉडी में ये मेलानिन जो होता है एक पिगमेंट, वो ज़्यादा बनने लग जाता है। और जब मेलानिन जो है आपकी बॉडी में जमा होने लग जाता है ज़्यादा, तो आगे चलकर जो है आपकी स्किन में थोड़ा गहरापन आने लग जाता है, स्किन थोड़ी डार्क होने लग जाती है और धीरे-धीरे करके आपको वो लाइन जो है नज़र आने लग जाती है, जो कि अक्सर सेकेंड ट्राइमेस्टर यानी कि दूसरी और तीसरी तिमाही में आपको ये लाइन दिखना शुरू हो जाती है। अब आपको ये नहीं सोचना कि ये लाइन बन गई तो हमेशा जो है लाइन रहेगी, आपकी स्किन पर दिखती रहेगी, बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही आपकी डिलीवरी होती है उसके कुछ दो तीन महीने बाद ये लाइन अपने आप ही चली जाती है। बहुत ज़्यादा इसको लेकर परेशान नहीं रहना है। फिर इस चीज़ को भी लेकर आपको परेशान नहीं होना है कि जब मुझे लाइन डार्क बननी है या हल्की बन रही है तो क्या बच्चे को कोई परेशानी है, ऐसा तो नहीं है कि बच्चे को अच्छे से बच्चे का ग्रोथ नहीं हो पा रहा है इसलिए वजह से हमारी लाइन जो है हल्की बन रही है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। लाइन हल्का बनना, डार्क बनना, किसी भी तरह की जो लाइन आपकी बन रही है उससे बच्चे को या आपको किसी भी तरह का नुकसान नहीं है। तो देखिए, ये जो मेलानिन बनता है आपकी बॉडी में इस टाइम पर, तो इसमें आपको बस एक दो चीज़ें ध्यान में रखनी है कि एक तो इस टाइम पर आपको बहुत ज़्यादा धूप में जाने से बचना चाहिए, वरना आपकी स्किन में जो है ना डार्कनेस आ सकती है, आपकी स्किन टैन हो सकती है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें क्योंकि स्किन जो है सेंसिटिव हो जाती है इस टाइम पर। और जब आप बाहर जाएँ तो आप सनस्क्रीन का इस्तेमाल कर सकते हैं। कुछ लेडीज़ जो है डिलीवरी के बाद चाहती है कि एकदम से ये लाइन जो है सही हो जाए, तो वैसे तो ये लाइन अपने आप ही ठीक हो जाती है, पर फिर भी अगर आप चाहते हैं तो आप इसके लिए जो है इस लाइन जो भी एरिया है आपका, यहाँ पर आप शिया बटर लगा सकते हैं या फिर कोकोनट ऑयल या आलमंड ऑयल, यानी बादाम का तेल भी लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको क्लियर हुआ होगा कि pregnancy टाइम में जो बनने वाली काली लाइन है ये बिल्कुल नॉर्मल है और ये अक्सर सेकेंड और थर्ड ट्राइमेस्टर में बनती है। इससे आपके होने वाले बच्चे को किसी तरह का नुकसान नहीं है। इससे ये भी पता नहीं चलता है कि आपको होने वाला बच्चा लड़का है या लड़की। पर इस टाइम पर अपने स्किन का ध्यान रखें और अपनी स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज करें। आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.